Hey guys, so today we will discuss about novel है घोस्ट, जिसे लिखा है henrik_ibsen ने। ये एक बहुत ही फेमस नॉवल है नाइनटीन सेंचुरी की, जो कि बहुत ज़्यादा फेमस हुई थी। स्टार्टिंग में इसे बहुत सारे एलिगेशंस लगे थे, लेकिन उसके बाद में वो चीज़ें हटा दी गई और ये पब्लिश कर दी गई। तो पहले henrik_ibsen के बारे में जान लेते हैं। तो जो henrik_ibsen है वो एक बहुत ही बड़ी फिगर है नाइनटीन सेंचुरी के, और ये कहाँ के रहने वाले हैं? ये है नॉर्वेजियन है प्ले राइटर, जो प्लेज लिखते हैं, थिएटर डायरेक्टर भी हैं और एक पोइट भी हैं। He was born on twenty March 1828, मतलब कि 1828 में इनका जन्म हुआ था नॉर्वे में, और ये बहुत बड़ी फिगर है नाइनटीन सेंचुरी की अगर हम बात करें तो। जो इनके पर्सनल इश्यूज थे वो इनके प्ले में दिखाई देते हैं कहीं ना कहीं। ये कुछ सीक्रेट्स के बारे में बताते हैं जो डार्क सीक्रेट है सोसाइटी में। और जो henrik_ibsen है, इन्हें बहुत बार ये भी बोला जाता है कि ये फादर है मॉडर्न थिएटर के। घोस्ट ये बहुत ही ज़्यादा फेमस है। तो जो घोस्ट है ये एक नॉर्वेजियन प्ले है जिसे लिखा गया था 1881 में, और ये 1881 में ही पब्लिश कर दी गई थी। लेकिन इसके साथ प्रॉब्लम हुई थी ये कि ये जो प्ले था ये बहुत ही ज़्यादा एज कमेंट्री करता था नाइनटीन सेंचुरी की मोरालिटी पे। मोरालिटी मतलब जो चीज़ आप दिखा रहे हैं अपने मोरल्स को, उसके ऊपर दिखाता है कि जब रेनेसा हुआ था उसके बाद से ही कहीं ना कहीं हर स्टेट्स में, हर कंट्री में बुर्जुआसी सोसाइटी उभरने लगी थी। जो बुर्जुआसी थे वो उनके पास मनी थी, मिडिल क्लास थी, तो इन्होंने उनके ऊपर अटैक किया है कि जो नाइनटीन सेंचुरी की बुर्जुआसी क्लास है वो किस तरीके से प्रिटेंड करती है, अपनी चीज़ों को दिखाती है, लेकिन वो वैसे है नहीं। इसी वजह ये जो इनका प्ले था बहुत ही ज़्यादा कमेंट्री में रहा था। अब ये प्ले है, ये जो प्ले है ये इसका टाइटल था the the रेवेनेंट्स, लेकिन जब इसे ट्रांसलेट किया गया तो फिर इसका मतलब ट्रांसलेशन में हुआ घोस्ट। यहाँ पर इसकी बात हो रही है द वन हु रिटर्न्स या फिर अगेन वॉकर्स, जो वापस लौट कर आते हैं या फिर जो दोबारा से चलकर आते हैं, इसका मतलब वो है। तो जब ये पब्लिश हुई तो बहुत सारे क्रिटिक्स ने इसे क्या बोला, इसे बोला कि एक डर्टी डन है in public, a dirty done in public, एक इंग्लिश क्रिटिक ने बोला। और ये बहुत दिनों तक बैन रही, बहुत दिनों तक कोई भी पब्लिशर इसे ख़रीदना नहीं चाहता था। वो लोग डरते थे कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि उनकी शॉप को भी बंद कर दिया जाए, क्योंकि ये इतनी ज़्यादा कमेंट्री फुल थी, स्केटिंग थी। तो इसके, इसमें सिर्फ, इसमें जो henrik_ibsen है उन्होंने सिर्फ पांच कैरेक्टर्स को लिया है और पांच कैरेक्टर्स के हिसाब से इसे बिल्डअप किया है इसकी पूरी स्टोरी को। और ये जो प्ले है ये थ्री पार्ट्स में डिवाइड है, सिर्फ थ्री एक्ट हैं इसमें और फाइव ही कैरेक्टर्स हैं। मिसेस एल्विंग जिसके हस्बैंड हैं कैप्टन एल्विंग, जिनकी डेथ हो चुकी है, और जो मिसेस एल्विन है अब वो विडो हैं। उनका एक बेटा है ऑसवल्ड एल्विंग, और इनके एक रिलेटिव है पेस्टर मेंडर, और एक इनके घर पे मेड है जिसका नाम है रेजिना, रेजिना एस्ट्रेंट। एक आदमी है जो रेजिना के फादर हैं, उनका नाम है जैकब।
इंगस्ट्रेंड। बस इतने ही कैरेक्टर हैं और इसी के ऊपर ये पूरी स्टोरी डेवलप कर रखी है, तो हम इसे स्टार्ट कर सकते हैं। तो स्टोरी जो है वो स्टार्ट होती है एक्ट वन से, जहाँ मिसेस एल्विंग है उनके घर से, उनका एक गार्डन रूम है वहाँ पर। वहाँ पर हमें पता चलता है कि जो रेजिना है, रेजिना इंगस्ट्रेंड, वो अपने फादर से बात कर रही है और बाहर बारिश हो रही है। जो उसका बाप अब आया है वो एक ड्रंक यार्ड है, ड्रंक करता है और बेवड़ा टाइप में है। तो उसके कपड़ों से पानी टपक रहा है और वो जो उसकी डॉटर है रेजिना उसे अंदर आने से मना कर देती है कि वो बाहर ही रहे। तो जो इंगस्ट्रेंड है वो उसे बताता है कि कैसे उसने कि कैसे उसने कारपेंटर के जो वर्क से, वो एक कारपेंटर है, और कैसे उसने कारपेंटरी के वर्क से कुछ पैसे सेव करे हैं और उसके बाद वो एक सी सी हाउस बनाना चाहता है, सीमेन हाउस, जहाँ पर सीमेंस आएंगे। और वो कहता है कि वो अपनी बेटी की मदद चाहता है उसमें, ताकि वो वहाँ पर चल के जॉब कर सके। लेकिन हम आगे हमें पता चलता है कि जो रेजिना है वो मना कर देती है क्योंकि उसे उसके साथ रहना ही नहीं है, उसका बाप इसी तरीके से है और उसकी जो लैंग्वेज है वो थोड़ी बहुत फ्रेंच बोल लेती है, तो उसकी लैंग्वेज में थोड़ी बहुत फ्रेंच के वर्ड्स हैं जिससे कि पता चलता है थोड़ी सी एजुकेटेड भी है। उसके बाद जो उसके फादर हैं वो चले जाते हैं और पेस्टर मेंडर अंदर आता है। पेस्टर मेंडर है वो मिसेस एल्विंग का एक रिलेटिव है और एक टाइम पे मिसेस एल्विंग का लवर भी रह चुका है, वो उन्हें पसंद करती थी। तो जब वो अंदर आता है वो रजीना को समझाता है कि उसे अपने फादर की हेल्प करनी चाहिए, उसके साथ जाके रहना चाहिए और उसके साथ उसका काम करना चाहिए। फिर वो कुछ बुक्स देखता है टेबल्स पर कुछ पड़ी हुई हैं, जिन्हें देख के वो बहुत ज़्यादा शौक हो जाता है क्योंकि वो सारी ही बुक्स ऐसी होती हैं जो वो सोचता है, सरप्राइज होता है कि इन्हें कौन पढ़ता होगा। तब हम आती है मिसेस एल्विंग। तो मिसेस एल्विंग बोलती हैं कि वो सारी बुक्स वो खुद पढ़ती हैं। फिर वो तो उनके बीच में थोड़ा सा कन्वर्सेशन होता है, जो पेस्टर मेंडर है वो और मिसेस एल्विंग। तो जो मिसेस एल्विंग है वो बताती हैं उन्हें कि जो कैसे वो कुछ सालों पहले उसके पास आई थी पेस्टर मेंडर के साथ, जब उसकी और मिस्टर एंड मिसेस एल्विंग के बीच में रिलेशंस ख़राब चल रहे थे तब, लेकिन जो पेस्टर मेंडर है उसने उसे वापस भेज दिया था कि सोसाइटी के हिसाब से उसे ऐसे रहना चाहिए, उसके उसको अपने हस्बैंड के साथ रहना चाहिए। लेकिन तब उसने वो चीज़ें नहीं दिखाई थी, लेकिन अब वो ये सारी चीज़ें बताती है कि मिसेस एल्विंग है उन्हें इस चीज़ का डर है कि जो ऑसवर्ड है वो कहीं अपने डेड फादर की तरह ना बन जाए, क्योंकि जो अब यहाँ पर बात आती है कि वो क्यों छुपाना चाहती है अपने डेड फादर की तरह, मतलब कि जो कैप्टन एल्विंग थे, कैप्टन एल्विंग एक चैम्बरलिन थे जो कि एक हाईएस्ट टाइटल है, टाइटल ऑनर है नॉर्वे में, जो एक किंग देता है, किसी भी मैन को दे सकता है। ये हेरिडिटी के हिसाब से नहीं होता है कि पहले बाप को फिर बेटे को फिर बेटे को, बल्कि उसे मिलता है जिसके पास वेल्थ है और जिसके पास पोजीशन है। ये एक बहुत ही बड़ा ऑनर था, लेकिन बाहर वालों को लगता है ये बहुत बड़ी चीज़ थी और जो कैप्टन एल्विंग है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे थे। लेकिन ये बताती हैं कि उनकी कुछ सीक्रेट चीज़ें हैं, उनकी सीक्रेट लाइफ के बारे में बताते हैं, बताती हैं मिसेस एल्विंग कि उनकी एक इलेजिटिमेट डॉटर भी है।
अब यहाँ पर टेंशन बिल्डअप हो जाती है और वो उसे बता रही होती है पेस्टर को कि कैसे उन्होंने गुड सोशल स्टैंडिंग के लिए ये सारा ड्रामा किया था, उनके हस्बैंड्स की जितनी भी गलतियाँ थी उनको सुधारती आई हैं या फिर कैसे उसे कोटअप करती आई हैं। और उन्होंने खुद देखा था जो एल्विंग थे, मिस्टर एल्विंग, उसे अप्रोच करते हुए। यहाँ पे एक एक कैरेक्टर है जोआना। जोआना एक सर्वेंट थी जब जब हमारे जो कैरेक्टर हैं कैप्टन एल्विंग वो ज़िंदा थे तब इनकी सर्वेंट थी। और मिसेस एल्विंग ने खुद देखा था कि जो कैप्टन एल्विंग है वो सर्वेंट को अप्रोच कर रहे थे और उनकी इंटीमेसी के बाद उनका जो रिजल्ट था वो रेजिना थी। अब यहाँ पर आके पता चलता है कि जो रेजिना है वो भी इनकी ही बेटी है, जिसे अब मिसेस एल्विन ने अपने घर पर मीट बनाकर रखा हुआ है ताकि लोगों को पता ना चले। अब इसके बाद होता है कि जो ऑसवर्ल्ड है वो आ जाता है, वो वॉक पर गया होता है और अब ऑसवर्ल्ड आ जाता है। रेजिना की बात करी गई है कि रेजिना अब डिनर बताती है कि डिनर रेडी हो गया है। अब यहाँ पर जो ऑसवर्ल्ड है उसका उसका कैरेक्टर देखने को मिलता है कि जो ऑसवर्ल्ड है वो रेजिना को फॉलो कर रहा होता है। यहाँ पर मिसेस एल्विंग बता रही होती है कि अब सब कुछ सही होगा, कल ऑर्फनेज की ओपनिंग हो जाएगी और हम दोनों फिर साथ रहेंगे हमेशा। लेकिन उससे पहले जब वो बता रही होती है तब वो कुछ विस्पर सुनती हैं, कुछ आवाज़ें सुनती हैं साइड के रूम से जहाँ पर रेजिना की आवाज़ होती है और वो बोल रही होती है, Oswald are you mad, let me go. और वो जब ये सुनती हैं तो वो एकदम से सरप्राइज हो जाती हैं और बहुत ज़्यादा डर जाती हैं और वो बोलती हैं, वो विस्पर करती है घोस्ट। तो ये जो प्ले है यहाँ पर घोस्ट का मतलब भूत से नहीं है, बल्कि जो हमारा पास्ट होता है, जो हमें हंट करता है, हॉन्टेड पास्ट होता है, यहाँ पर उसकी बात हो रही है कि कोई भी इंसान अपने पास्ट से नहीं भाग सकता है। जो पास्ट की यादें होती हैं वो दोबारा से आके हमें हॉन्ट करती हैं, दोबारा से वो हमारे पास सामने आ जाती हैं। तो यहाँ पर उस घोस्ट की बात हो रही है। जैसे पहले कैप्टन एल्विन ने किया था जोआना के साथ, उनके सर्वेंट के साथ, आज सेम चीज़ें ऑसवर्ल्ड कर रहा है रेजिना के साथ, वो भी उसके साथ रिलेशन में आना चाहता है। तो यहाँ पर आके हमें पता चलता है कि ऑसवर्ल्ड में भी अपने फादर के कुछ कुछ इनहेरिटेड चीज़ें हैं। अब स्टार्ट होता है एक्ट टू। सेम सेटिंग रखी गई है, सब कुछ सेम है, बस चेंज इतना हुआ है कि पहले बारिश हो रही थी एक्ट वन में, अब बारिश रुक गई है। सबने डिनर कर लिया है और रेजिना अपने वर्क में लग जाती है, जो भी उसका हाउस वर्क होता है। और जो मिसेस एल्विंग और पेस्टर जो बात कर रहे थे वो दोबारा से स्टार्ट कर देते हैं। अब वो अपने हस्बैंड के स्कैंडल्स के बारे में बताती हैं कि कैसे वो कितना बेकार आदमी था, उसके कितने सारे रिलेशंस रहे थे, वो ड्रंक ड्रिंक करके आ जाता था। और फिर उसके बाद वो बताती हैं कि कैसे इन्होंने जोआना की मैरिज करवाई, उसकी शादी करवाई, एक बहुत ही भारी रकम उन्होंने डावरी के रूप में दिया। और फिर उन्होंने इंगस्ट्रैंड को ढूंढा ताकि वो उससे मद, उससे शादी कर सके और किसी को ये पता ही ना चले कि जो रेजिना है वो कैप्टन एल्विन की बेटी है, बल्कि सबको लगे कि वो जो जोआना और इंगस्ट्रैंड है उनकी बेटी है।
यहाँ पर बात हो रही है जो मेमोरी है पास्ट की उन सबको ढकने के लिए, लेकिन वो चीज़ें फिर से आके हॉन्ट कर रही हैं। सेकेंड एक्ट में इतना ही है। अब एक्ट थ्री हो जाता है, सब कुछ सेटिंग सेम है, उनका उनका ही रूम है, लेकिन अब यहाँ पे हो गया है कि यहाँ पे रात आ गई है। अब सारे आके बात कर रहे होते हैं क्योंकि एक ऑर्फनेज इन्होंने बनाया है जो मिसेस एल्विंग ने अपने हस्बैंड की सारी सीन्स को ढकने के लिए कि लोगों के अंदर उनकी जो इमेज है वो अच्छी बनी रहे। तो बात होती है कि जो ऑर्फनेज है उसमें अचानक से आग लग जाती है। जो मिसेस एल्विंग है वो घर पर आ जाती हैं और अपने बेटे को रेजिना को बुला के बिठा लेती हैं टेबल पर, और अब वो बताती हैं कि जो कैप्टन एल्विंग थे उनकी और जोआना के बीच में रिलेशंस की वजह से जो रिजल्ट हुआ था उसका रिजल्ट था रेजिना, और रेजिना इस घर की बेटी है, मतलब कि ऑसवाल्ड की हाफ सिस्टर है, तो इन दोनों के बीच में कोई रिलेशन हो नहीं सकता है। और रेजिना यहाँ से चली जाती है। वो सोचती है कि जो उसके बाप ने सी हाउस बनाया है, सीमैन हाउस, ये वहीं पर जाके काम करेगी। सीमैन हाउस सिंपल सा एक मोटिफ यूज़ किया गया था प्रोस्टिट्यूट के लिए। ऑसवाल्ड है वो अपनी माँ से पूछता है, अपनी माँ को बताता है कि जब वो पेरिस में था तब उसे कुछ सीरियस अटैक हुए थे कि, और डॉक्टर्स ने उससे पूछा था कि उसके फादर में उसकी मदर में ऐसे कुछ इश्यूज़ हैं या नहीं, तब उसे ये सब सब चीज़ें नहीं पता थी। और क्योंकि जो मिसेस एल्विंग है उसने कभी भी ये सारी चीज़ें उसको नहीं बताई, हमेशा लेटर्स में वो अच्छा अच्छा ही बताती थी, जिसकी वजह से ऑसवाल्ड को ये पता ही नहीं था कि उसका फादर इस तरीके का पर्सन है। तो जब उसे पता चलता है मिसेस एल्विंग को कि ऑसवाल्ड के अंदर वो सारी चीज़ें इनहेरिटेड हैं, वो उसे अपने फादर से ही ये चीज़ें मिल गई हैं, तो उसे बहुत ज़्यादा शौक होता है, वो रोने लग जाती है। और लास्ट में जो ऑसवाल्ड है उसे बोलता है कि मुझे एक स्ट्रोक आ चुका है, एक अटैक आ चुका है, अगर मुझे दूसरा अटैक आया तो वो नहीं बचेगा। और उसके लिए वो अपनी माँ को कुछ कुछ पिल्स देता है, जिसे मॉर्फिन्स बोला गया है यहाँ पे, मतलब कि कुछ ड्रग्स की पिल्स, कि अगर उसे अटैक आया तो वो उसे देगी, अगर वो नहीं देगी वो तभी भी मर जाएगा, और अगर वो उस पिल्स को दे देगी वो तभी भी मर जाएगा। तो लास्ट एक्ट में बस इतना ही होता है कि जो जो ऑसवाल्ड है वो एक पेंटर है और वो बैठा हुआ है रूम में, और वो ज़िद करने लग जाता है कि उसे सन चाहिए। उसका अब सेकंड जो अटैक होता है वो आ जाता है, और जो मिसेस एल्विंग है वो बहुत ही कन्फ्यूजन में है कि वो उसे पिल्स दे या ना दे, क्योंकि देंगी वो तभी भी मरेगा, नहीं देंगी वो तभी भी मर जाएगा। और यहीं पे ये प्ले ख़त्म हो जाता है। I really hope that you like the video, and if you like the video then make sure that you hit the like button and do subscribe my channel. Thank you.